आज हमने बिना मावा बिना मिल्क पाउडर का इस्तेमाल किए सिर्फ आधे लीटर दूध से हमने malpua रेडी किया है। ये malpua बहुत ही टेस्टी बना है और बहुत ही झट से सिंपल तरीके से बन जाता है। तो चलिए रेसिपी की शुरुआत करते हैं और बनाते हैं दूध से malpua. आधा लीटर फुल क्रीम का दूध लिया है, इसे हम कढ़ाई में डाल देते हैं। गैस ऑन कर देंगे। दूध को हमें उबालना है। दूध में एक उबाल आ गया है तो आंच को धीमी कर लेंगे और इसे लगातार चला के लो टू मीडियम फ्लेम पे दूध को गाढ़ा होने तक हम उबालेंगे। हमने यहाँ पे 500 ml यानी कि 2 कप दूध लिया है। तो हमें इसे तब तक उबालना है जब तक कि ये 3/4 कप जितना दूध रह जाएगा। वैसे तो हमने फुल क्रीम का दूध लिया है, लेकिन malpua और भी टेस्टी बने इसके लिए हम इस पे 1/4 कप मलाई डाल रहे हैं। ये ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। दूध को लगातार चला के उबाल लेते हैं। आप देख सकते हैं दूध की क्वांटिटी थोड़ी कम हो गई है और थोड़ा गाढ़ा भी हो गया है। 1 टीस्पून चीनी डालेंगे। साइड से इस तरह से मलाई निकाल के इसे लगातार चला के हम उबालेंगे। दूध को हमने लगातार चला के लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाया है और आप देख सकते हैं दूध गाढ़ा भी हो गया है और दूध की क्वांटिटी भी एकदम कम हो गई है। ये लगभग 3/4 कप जितना दूध है तो गैस ऑफ कर देंगे। रबड़ी हमारी रेडी हो गई है। इतना गाढ़ा हमें बनाना है। गैस हमने ऑफ कर दिया है और ये रूम टेम्परेचर पर आ जाए तब तक हम इसे ठंडा कर लेंगे। दूध हमारा ठंडा हो रहा है तब तक हम चाशनी बना लेते हैं। आधा कप चीनी एक टॉप में डालेंगे और ये 1/4 कप, टोटल हमने 3/4 कप चीनी ली है। आधा कप पानी डालेंगे। गैस चालू कर देंगे। मीडियम फ्लेम पे लगातार चला के चीनी को मेल्ट कर लेंगे। हमें यहाँ पे एक तार की या दो तार की चाशनी नहीं चाहिए। चाशनी थोड़ी सी गाढ़ी हो जाएगी और गुलाब जामुन की चाशनी की तरह थोड़ी चिपचिपी हो जाए तब तक हम इसे उबालेंगे। चीनी मेल्ट हो गई है और चाशनी उबलने लगी है। गैस की फ्लेम धीमी कर लेंगे। आधे टीस्पून इलायची पाउडर, आधे टीस्पून नींबू का जूस डालेंगे। 10 से 12 धागे केसर के डालेंगे। ये ऑप्शनल है, आपके पास नहीं है तो स्किप कर सकते हैं।
चाशनी में हमें तार नहीं करना है, खाली चिपचिपी होनी चाहिए। आप देख सकते हैं कि चाशनी में कोई भी तार नहीं बन रहा है, खाली चिपचिपी चाशनी है। तो गैस ऑफ कर देंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से चाशनी गिरनी चाहिए। यहाँ पे हमारा दूध भी ठंडा हो गया है और आप देख सकते हैं दूध एकदम मलाईदार और एकदम गाढ़ा हो गया है। इसे बराबर चला के मलाई जो है वो अंदर हम मिक्स कर लेते हैं। इस तरह से स्मूथ बना लेंगे। इसमें हम थोड़ा थोड़ा मैदा डाल के मिक्स करेंगे।
मैदा हमें थोड़ा थोड़ा डाल के ही मिक्स करना है ताकि अंदर गुठलियाँ ना रहे और ये अच्छे से मिक्स हो जाए।
मैदा डालने से बैटर गाढ़ा बनेगा और जब हम घी में फ्राई करेंगे तभी ये बिखरेगा नहीं। टोटल हमने 3 टेबलस्पून मैदा डाला है और इसे बराबर चला के मिक्स कर लेते हैं। मैदा हमने अच्छे से मिला लिया है और आप देख सकते हैं एकदम स्मूथ बैटर बन गया है। 1 पिंच जायफल पाउडर डालेंगे,
ये ऑप्शनल है, आपको अगर नहीं डालना है तो इसे स्किप कर सकते हैं।
1 पिंच दालचीनी का पाउडर, ये भी ऑप्शनल है। इसके बदले में आप इलायची पाउडर डाल सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बैटर हमारा गाढ़ा है तो इसमें हम थोड़ा दूध मिला के इसे थोड़ा पतला करेंगे। पहले 1 टेबलस्पून दूध डालेंगे, मिक्स कर लेंगे। अभी और भी गाढ़ा है, और 1 टेबलस्पून डालेंगे। हमें थोड़ा थोड़ा ही दूध डाल के मिक्स करना है। बैटर की कंसिस्टेंसी अगर पतली हो जाएगी तो ये घी में डालते ही ये छूट जाएगी, malpua बराबर से फ्राई नहीं होगा। और अगर बैटर गाढ़ा रहेगा तो ये अंदर से कच्चा रह जाएगा और ऊपर से लाल हो जाएगा। इस तरह का बैटर हमें बनाना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा और ना ही ज़्यादा पतला। malpua फ्राई करने के लिए फ्राई पैन में हमने आधा कप घी डाल दिया है। गैस ऑन कर देंगे। घी को थोड़ा गर्म कर लेते हैं। malpua जब तेल में डालो तभी बैटर को अच्छे से फेंट लेना है। घी गर्म हो गया है। आप चाहे तो इसे तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन घी में फ्राई करेंगे तो इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। बैटर अंदर डाल के malpua फ्राई कर लेते हैं। बैटर इस तरह से हमें बीच में ही डालना है, इसे फैलाना नहीं है, ये अपने आप ही फैलेगा।
धीमी आंच पे फ्राई करेंगे।
और इसके ऊपर इस तरह से घी डालते जाएंगे। malpua अगर घी में डालते ही छूट जाए तो समझना कि हमारा बैटर जो है वो ज़्यादा पतला हो गया है। तो उस टाइम पे आप बैटर में थोड़ा सा मैदा ऐड करके मिक्स करके malpua बना सकते हैं। किनारी इस तरह से लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए उसके बाद इसे पलट लेना है। धीरे से पलट लेंगे, वापस इसे एक बार पलट लेंगे।
इसे हम तेज आंच पे फ्राई करेंगे तो अंदर से ये कच्चा रह जाएगा और ऊपर से लाल हो जाएगा, इसलिए हमें इसे धीमी आंच पे ही फ्राई करना है।
इस तरह से इसे उलट पलट के लाइट गोल्डन ब्राउन फ्राई कर लेंगे। ये हो गया है, इसे निकाल लेते हैं। इस तरह से बाकी के मालपुए भी फ्राई कर लेते हैं। चाशनी को हमने एक बाउल में निकाल लिया है और malpua भी हमने फ्राई करके रेडी कर लिया है। तो अभी हम इसे चाशनी में डाल देंगे। चाशनी ठंडी ही है, इसे गर्म नहीं करना है। इस तरह से थोड़ा थोड़ा malpua अंदर डाल के डिप कर लेंगे। इसे हम 10 मिनट के लिए अंदर ही रखेंगे ताकि चाशनी जो है malpua में एब्जॉर्ब हो जाए। इसे हमने 10 मिनट चाशनी में सोक किया है और चाशनी ऊपर अच्छे से लग गई है, तो इसे हम निकाल लेंगे और चाशनी में दूसरे मालपुए भी डाल देंगे।
इसी तरह से सभी मालपुए को चाशनी में हम डिप कर लेते हैं।
इसके ऊपर पिस्ता की स्लाइस डालेंगे। मालपुए को आप रबड़ी के साथ सर्व कर सकते हैं।
आधे लीटर दूध से जो हमने बैटर बनाया था उसमें से हमने 9 से 10 malpua रेडी कर लिया है। ये malpua बहुत ही टेस्टी बना है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। आपको ये मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करें और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर करें। तो मिलते हैं अगले और एक वीडियो के साथ में।